Brahmvihar की चार सर्वोत्तम सुख की अवस्थाएं, मैत्री, करुणा, मुदिता व उपेक्षा भाव से युक्त हो विहरना। तथागत बुद्ध के संदेशों द्वारा प्राप्त सुख विहार, जिसमें हमने अभी तक मैत्री को समझा और अब करुणा। करुणा का अर्थ है किसी की पीड़ा या दुख के अनुभव करने में सामर्थ्य होना, वह उसके प्रति दया के भाव का उत्पन्न होना। वैसे तो करुणा के भाव हर किसी को उत्पन्न होते हैं, मगर जब ये द्वेष के साथ में रहती है तब यह अशुद्ध रूप में होती है। उदाहरण, एक मां है, उसका छोटा सा बच्चा है, वह स्वस्थ है, आंगन में खेलता है, सब कुछ सामान्य है। तभी अचानक वह बच्चा बुखार से पीड़ित हो जाता है। तेज बुखार उसे चढ़ जाता है और वह चिड़चिड़ा हो जाता है। वह चिल्लाता है, कराहता है। बच्चे को दुख में देख मां बेचैन हो उठती है, विह्वल हो जाती है। यहां पर तेज बुखार बच्चे को है, मगर छटपटाहट मां के अंदर उत्पन्न हो रही है। उसके अंदर बच्चे को उसके दुखों से मुक्त कराने की चाह उमड़ती है, दया उत्पन्न होती है। वह उसे लेकर डॉक्टर के पास दौड़ती है। डॉक्टर उस बच्चे को देखता है, वह बुखार के उतरने की दवा देता है। बुखार धीरे धीरे उतरने लगता है, बच्चे की पीड़ा कम होती है। थोड़े समय पश्चात वह फिर से खेलने लगता है। उसकी मां बच्चे की पीड़ा को कम होता हुआ देख प्रसन्न चित्त हो उठती है। तो यहां पर मां करुणा के भावों से भर जाती है। तो इस प्रकार करुणा दूसरों की पीड़ा देखकर दया से भर जाना और दूसरों की पीड़ा को कम करने की इच्छा और दूसरों की पीड़ा के कम होने पर प्रसन्नता से भर जाना, यही करुणा है। और इस प्रकार के चित्त के भावों से युक्त हो विहरना, जिसे तथागत Brahmvihar कहते हैं। तो यहां पर अपना कोई बेहद करीबी है, जैसे मां वो उसका बेटा, बेटे को तड़पता देखकर मां के अंदर करुणा उत्पन्न हुई। मगर बुद्ध के अनुसार कि इस करुणा का भाव सभी के लिए समान हो जाना, चाहे वो अपना हो या पराया, चाहे वो मनुष्य हो या जानवर, हर किसी के लिए समान करुणा का भाव। सभी के जीवन के दुखों का अनुभव ठीक उसी प्रकार से अनुभव करना जैसे मां अपने बेटे के लिए करुणा के भावों से युक्त हो जाती है। इसमें कोई पराया नहीं, कोई जाति नहीं, कोई धर्म नहीं, कोई अपना सगा नहीं। सभी लोगों के जीवन में उत्पन्न दुख का अनुभव और उसके प्रति दया, वह उसके दुखों को दूर करने के प्रयास में सहायता करना। और इसी प्रकार का संदेश तथागत बुद्ध द्वारा मध्यम निकाय के चूल अस्सपुर सुत्त में दिया जाता है। एक समय बुद्ध अंग देश में अस्सपुर नाम के निगम में विहार करते थे। वहां पर उन्होंने भिक्षुओं को समझाया कि कोई भिक्षु कैसे श्रमणों के उपयुक्त प्रतिपद पर आरूढ़ नहीं होता है और कैसे आरूढ़ होता है। श्रमणों के उपयुक्त प्रतिपद पर अनारूढ़ भिक्षु के राग, द्वेष, क्रोध, वैर, पाखंड, तिरस्कार, ईर्ष्या, मात्सर्य, शठता, माया पापेक्षा या मिथ्या दृष्टि नष्ट नहीं हुए होते। उसके किसी बायचार के कारण उसमें श्रमण भाव नहीं आ जाता। यदि ऐसा होता तो उसके मित्र अमात्य जाति बंधु पैदा होते ही उसे वैसा ब्रह्मचारी बना देते और कहते कि इस बायचार के कारण तुम्हारे राग, द्वेष, क्रोधादि नष्ट हो जाएंगे। तो यहां पर बुद्ध श्रमण की परिभाषा को स्पष्ट करते हैं कि यदि किसी में राग, द्वेष, क्रोध, बैर, पाखंड, तिरस्कार, ईर्ष्या, मात्सर्य, सठता, माया, पापेक्षा या मिथ्या दृष्टि से वह भरा हुआ हो तो उसमें कभी भी श्रमणत्व के भाव उत्पन्न नहीं हो सकते हैं। और यह भाव कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई उसका मित्र चाहे या किसी और के मात्र चाहने से ये अकुशल समाप्त हो जाए, या वह किसी विशेष कुल में भी पैदा हुआ है तो ये नष्ट हो जाए। इनका नाश करने के लिए साधक या भिक्षु को स्वतः ही प्रयास करना होगा। और फिर इसी सूत्र में बुद्ध आगे कहते हैं, श्रमणों के उपयुक्त प्रतिपदा पर आरूढ़ भिक्षु के राग, द्वेष, क्रोध, वैर, पाखंड, तिरस्कार, ईर्ष्या, मात्सर्य, शठता, माया, पापेक्षा या मिथ्या दृष्टि नष्ट हुए होते हैं। वह इन पाप कार्य कुशल धर्मों से अपने आप को विमुक्त देखता है, जिससे उसमें प्रमोद जागता है। प्रमोद से प्रीति होती है, प्रीति होने से काया प्रशब्द होती है। काया प्रशब्द होने से सुख का अनुभव होता है और सुखी होने से चित्त समाहित हो जाता है। तब वह क्रमशः मैत्री, करुणा, मुदिता एवं उपेक्षा युक्त चित्त से एक एक करके सभी दिशाओं को आप्लवित कर विहरता है। इसकी निरंतर भावना करने से भीतर शांति प्राप्त होती है। भीतर शांति प्राप्त होने से भिक्षु श्रमणों के उपयुक्त प्रतिपदा पर आरूढ़ हुआ होता है। क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, इनमें से किसी भी कुल का व्यक्ति हो, वह आश्रमों का क्षय हो जाने से श्रमण कहलाने लगता है। तो जब भिक्षु या साधक इस प्रकार के पाप को उत्पन्न करने वाले अकुशल धर्मों से अपने आप को मुक्त कर लेता है, तब उसे प्रमोद, प्रीति और प्रशब्द के सुख का अनुभव होता है और उसका चित्त धीरे धीरे मैत्री, करुणा, मुदिता व उपेक्षा के भावों से युक्त हो शांत होकर विहरता है। और चाहे कोई भी मनुष्य हो, किसी भी धर्म का हो, पंथ का हो, उसकी कोई भी जात हो, चाहे वह ब्राह्मण हो या क्षत्रिय हो, शूद्र हो या वैश्य हो, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वह सुख विहार से विहरता है। तथागत बुद्ध के संदेशों में करुणा का भाव केवल मनुष्यों के लिए नहीं बल्कि सभी प्रकार के जीवों के लिए भी है। इस कारण ही बुद्ध अपने संदेशों में अहिंसा के सुख को प्राथमिकता देते हैं और इनमें करुणा ही प्रमुख होती है। इसे एक उदाहरण से समझते हैं।
एक मार्ग है, लोग आ रहे हैं, लोग जा रहे हैं। इसी मार्ग पर एक व्यक्ति चल रहा है। वह मार्ग में एक छोटे से कीड़े को देखता है। वह कीड़ा धीरे धीरे चल रहा है। उस व्यक्ति के अंदर करुणा उत्पन्न होती है कि कहीं किसी व्यक्ति का पैर उस छोटे से कीड़े के ऊपर चला गया तो वह छोटा सा कीड़ा उस व्यक्ति के पैरों से पिसकर अथाह दुख को प्राप्त होगा और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो वह व्यक्ति एक सूखे पत्ते के सहारे उस कीड़े को उठाता है और उसे पास की झाड़ियों में रख देता है। वह कीड़ा वहां से धीरे धीरे चला जाता है और उसे सुरक्षित जाते देख उस व्यक्ति के अंदर प्रसन्नचित भावों से युक्त हो जाता है। यही करुणा का सुख है। तो किसी जीव की पीड़ा को स्वतः अनुभव करना और उसके कारण दया का उत्पन्न होना और उसे बचाने के प्रयास में लग जाना। तो अब यहां पर आगे करुणा से संबंधित एक विशेष बहस शुरू होती है। वह है शाकाहार व मांसाहार भोजन के संदर्भ में। कभी भी मांसाहार भोजन का सेवन करने वाले व्यक्ति में करुणा प्रमुख नहीं हो सकती है, क्योंकि दूसरे जीव की पीड़ा का अनुभव कर उसकी छटपटाहट का अनुभव कर लेना ही करुणा का आधार होता है। तो जब कोई मांसाहार भोजन है तो उसके लिए किसी जीव को मारा गया होगा तो उस जीव को भी बेहद तीव्र दुख उत्पन्न हुआ होगा। हम लोगों ने कई बार देखा है किसी जानवर को पकड़कर जब उसकी निर्दयता से हत्या की जाती है तब उसे अथाह पीड़ा व दुख उत्पन्न होता है। ठीक जिस प्रकार मां का चित्त अपने बेटे के बुखार के कारण उत्पन्न दुख की वजहों से बेचैन हो उठता है, वैसे ही उस मूक जीव जो मरने से पहले तड़फड़ाता है, छटपटाता है, तो उसके दुखों का अनुभव करना ही तो करुणा है। और जब उसके शव का व्यंजन बनाकर परोसा जाए तो कैसे वो गले से नीचे उतरेगा? एक मछली जिसे पानी से बाहर निकाला जाए तो वह पानी के अभाव में बुरी तरह से तड़पड़ाती है, छटपटाती है। ठीक उसी प्रकार यदि किसी को पानी में डुबाया जाए या कोई आपके चेहरे को दबाकर आपकी सांसों को रोक दे। तो हवा के अभाव में दम घुटने का अनुभव जो हमें होता है, ठीक वैसा ही अनुभव उस जल से निकाली हुई मछली को होता है। तो यदि मांसाहार व्यंजन हमारे सामने परोसा गया है तो वहाँ पर दो भाव उत्पन्न होते हैं कि मांसाहार व्यंजन को देख उसके स्वाद के आनंद की चाह, या उस जीव को मृत्यु देते समय उस जीव द्वारा भोगा गया मृत्यु समान दुख जो उसकी मौत का कारण बना। तो यहाँ पे ग्लानि का भाव उत्पन्न होता है कि क्या उस जीव को अथाह पीड़ा इसके लिए दी गई कि वह केवल एक समय के लिए आपके भोजन के स्वाद का कारण बने। तो यहाँ पर करुणा ना होने पर वह व्यक्ति उस मांसाहार भोजन का आनंद उठाता है, मगर करुणा होने पर वह उस मांस में उस जीव के मृत्यु के दुख व तड़प को अनुभव करता है और उस जीव की अथाह पीड़ा उसे मांसाहार छोड़ने पर विवश कर देती है कि वह किसी भी हाल में किसी जीव को अथाह पीड़ा नहीं दे सकता है। यह करुणा ही है जो सभी जीवों में दुखों का समाप्त करने का भाव उत्पन्न करती है। करुणा से भरा भिक्षु या साधक सभी जीवों को प्रसन्न चित्त देख असीम शांति का अनुभव करता है, जैसे उस मां के अंदर अपने बच्चे को फिर से स्वस्थ होता हुआ देख उत्पन्न होता है। तथागत बुद्ध के शब्दों में अहिंसा को ही प्रधानता देना इस बात का लक्षण है कि किसी भी प्रकार के मांसाहार भोजन को त्याग कर चित्त को करुणा के भाव से भर देना, जिससे चित्त में असीम शांति उत्पन्न होती है और Brahmvihar का अनुभव प्राप्त होता है। और इसी प्रकार के प्रयासों को बुद्ध प्रशंसनीय व सार्थक तप की संज्ञा देते हुए दिग्निकाय के उदुम्बारिक सूत्र में स्पष्टीकरण देते हैं। बुद्ध ने इससे आगे से आगे प्रशंसनीय और सार्थक तपों की जानकारी दी। कोई व्यक्ति चार संयमों चतुर्याम संवर से सुरक्षित हो जाए, अर्थात न जीव हिंसा करे, न करवाए, न इसमें सहमत हो, और इसी प्रकार चोरी न करने, झूठ न बोलने और पांच काम गुणों में प्रवृत्त न होने के बारे में सजग रहे। फिर प्रवज्ञा को निभाता हुआ, ब्रह्मचर्य का पालन करता हुआ एकांत में स्मृति और सम्प्रज्ञान के साथ पांच निवरणों को दूर कर चित्त के उपक्लेशों को प्रज्ञा से दुर्बल करने के लिए मैत्री, करुणा, मुदिता तथा उपेक्षा युक्त चित्त से सभी दिशाओं में विहार करे। तो बुद्ध इस प्रकार के प्रयास को सार्थक प्रयास कहते हैं कि इस प्रकार के तप से साधक या भिक्षु Brahmvihar, मैत्री, करुणा, मुदिता तथा उपेक्षा युक्त चित्त को प्राप्त हो सभी दिशाओं में विहार करता है और इसे ही बुद्ध उत्तम भोग कहते हैं। और दिघनिकाय के चक्रवर्ती सुत्त में स्वावलंबी बनने का उपदेश देते हुए कहते हैं, जब भिक्षु मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा भरे चित्त से सभी दिशाओं में विहार करता है, यह उसका भोग होता है।